तो आई होप आप लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया होगा बायोटेक्नोलॉजी का, और वहीं से उसके एप्लीकेशंस मतलब उसके कुछ यूजेस हम करेंगे। एप्लीकेशन देखते हैं सबसे पहले, तो स्टार्ट करते हैं। नॉर्मन ई बोरलॉग, इसने क्या किया था? इसने ग्रीन रिवॉल्यूशन लाया था। ये ग्रीन रिवॉल्यूशन क्या था कि 1960 से लेकर 2000 तक सदी में, ये साल में वीट और राइस प्रोडक्शन में ट्रिपलेट लाया था। Triplet in wheat and rice production by technique called hybridization. Hybridization technique के जरिए, ये तुम लोगों ने प्लांट ब्रीडिंग पढ़ा हुआ है ना, प्लांट ब्रीडिंग बॉटनी में,
Yes sir.
तो उस टेक्निक के जरिए उसने क्या किया, ये 40 साल में 1960 से लेके 2000, मतलब ये 40 साल में उसने वीट और राइस के प्रोडक्शन में ट्रिपलेट लाया, 3 गुना ज्यादा वीट और राइस प्रोड्यूस हुआ। इसके लिए आज के डेट में हम नॉर्मन ई बोरलॉग को फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन कहते हैं। अब उसने ये कारनामा किया था हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक से, तो एक आ गया एग्रोकेमिकल फार्मिंग। एग्रोकेमिकल फार्मिंग, देखो आपको पता है कि हमारे देश की जनसंख्या बढ़ती जा रही है, तो फार्मर लोगों के ऊपर ज्यादा प्रेशर आ रहा है कि ग्रोइंग पॉपुलेशन जो है, जो बढ़ती जनसंख्या है, उसके डिमांड्स को फुलफिल करना है, मतलब ज्यादा से ज्यादा अनाज उगाने हैं। अब ज्यादा से ज्यादा अनाज उगाने के लिए खेती-बाड़ी ज्यादा करनी होगी। तो जो पहली टाइप की जो खेती-बाड़ी होती है, जिसे हम कहते हैं एग्रोकेमिकल फार्मिंग, इस केस में फर्टिलाइजर मतलब केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स यूज किया जाता है। Chemical fertilisers and pesticides use किया जाता है।
और जो सीड यूज़ की जाती है वो हाइब्रिड सीड यूज़ की जाती है, ये वाली जो सीड हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक से बनी हुई है, तो यहाँ पे हाइब्रिड सीड यूज की जाती है। पर इस टेक्निक का डिसएडवांटेज ये है कि ये बहुत ही कॉस्टली है, क्योंकि केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स खरीदना महँगा पड़ता है हर किसान को, और आपको पता है कि बहुत सारे किसान गरीब है हमारे देश में, तो इसके लिए हर किसान एफोर्ड नहीं कर सकता खरीदना केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स, अगर उसको बहुत कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा अनाज उगाना है। दूसरा, ये केमिकल पेस्टिसाइड कितने डोज में स्प्रे करना है वो भी हर किसान को नहीं पता। जैसे कि मान लो एक किसान ने पेस्टिसाइड खरीदा, पेस्टिसाइड ऐसा केमिकल होता है जो इंसेक्ट्स को किल करता है, पेस्ट को किल करता है। तो एक किसान ने मान लो पेस्टिसाइड खरीदा, पर उसको नहीं पता है कि वो कितना अमाउंट में वो पेस्टिसाइड को स्प्रे करे। अगर उसने जरूरत से ज्यादा स्प्रे कर दिया तो वो पेस्टिसाइड उड़ के एयर को पॉल्यूट कर देगा, वो पेस्टिसाइड सॉइल में जाएगा, सॉइल को पॉल्यूट कर देगा, है ना। तो कितने डोज में स्प्रे करना है ये भी हर किसान को नहीं पता, जिससे अगर वो ज्यादा स्प्रे कर देगा तो प्रॉब्लम ये हो जाएगा कि एयर पोल्यूशन या सॉइल पोल्यूशन भी हो सकता है। तो ये तीन डिसएडवांटेज है एग्रोकेमिकल फार्मिंग के। हालाँकि ये एग्रोकेमिकल फार्मिंग की मदद से ही नॉर्मन ई बोरलॉग ने ये 40 साल के अंदर वीट और राइस प्रोडक्शन में ट्रिपलेट लाया, क्योंकि उसने जो सीड यूज किया था वो हाइब्रिड सीड यूज किया था और केमिकल फर्टिलाइजर एंड पेस्टिसाइड्स किसानों को देते जा रहे थे। तो किसान लोगों को हाइब्रिड सीड मिल रहा था और उनको गवर्नमेंट की इससे सुविधा मिल रही थी कि उनको पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स भी मिल रहा था। ठीक है, और मैंने आपको इसके तीन डिसएडवांटेज दिखाया। डिसएडवांटेज ये है कि कितना महँगा होता है कि हर किसान अफोर्ड नहीं कर सकता ये फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स, कितने डोज में स्प्रे करना है ये भी नहीं पता है, और अगर जरूरत से ज्यादा स्प्रे कर दिया तो एयर पोल्यूशन भी हो सकता है, वाटर पोल्यूशन भी हो सकता है। तो अब दूसरा टेक्निक आया, ऑर्गेनिक फार्मिंग। ऑर्गेनिक फार्मिंग जो टेक्निक है, ठीक है, ऑर्गेनिक फार्मिंग टेक्निक के अंदर किसान कोई केमिकल फर्टिलाइजर यूज नहीं कर रहा है, वो नेचुरल कंपोस्ट यूज कर रहा है, खाद वगैरह, गाय का गोबर, फल फूल, ये जो खाद वगैरह से जो खेती बाड़ी की जाती है ना गाय के गोबर से, जो एकदम नेचुरल रहता है, उसे हम ऑर्गेनिक फार्मिंग कहते हैं। पर ऑर्गेनिक फार्मिंग का भी एक डिसएडवांटेज ये है कि ये भी काफी महंगा है। मतलब जो क्रॉप्स, जो अनाज ऑर्गेनिक फार्मिंग से ग्रो किया जाता है, वो अनाज की कीमत मार्केट में बड़ी महंगी होती है, क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग करने के लिए टाइम बहुत ज्यादा लगता है। ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, टाइम ज्यादा लगता है ऑर्गेनिक फार्मिंग करने के लिए। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग के भी फायदे हैं कि इसके साइड इफेक्ट कम दिखते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो अनाज होते हैं जो ऑर्गेनिक फार्मिंग से उगाए जाते हैं, वो बहुत ही स्वच्छ होते हैं, हेल्दी होते हैं, क्योंकि कोई बाहर से केमिकल पेस्टिसाइड्स या केमिकल फर्टिलाइजर डाल के अनाज को नहीं उगाया है। सिंपल गाय का गोबर, खाद वगैरह बना के मिट्टी में डाल के अनाज को उगाया गया है। पर ये प्रोसेस करने में टाइम लगता है, इट्स अ टाइम कंज्यूमिंग है। इसके लिए जो अनाज ऑर्गेनिक फार्मिंग से उगाई जाती है उसकी मार्केट में दाम थोड़ी ज्यादा होती है, तो ये भी एक डिसएडवांटेज है। तब तीसरा टेक्निक आया, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। इसका फुल फॉर्म में लिख रहा हूं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। तो ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, ये क्रॉप्स के डिसएडवांटेज बहुत कम है। अगले स्लाइड पे देखते हैं क्या है ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप क्या होता है, देखते हैं। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से जो भी प्लांट उगाया जाता है उसको हम जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट कहते हैं। बोलने का मतलब है जीएमओ, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। मैं लिख दे रहा हूं, ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनके अंदर हमने कोई फॉरेन जीन डाला हुआ है, कोई डिजायर्ड जीन डाला हुआ है। बाहर से कोई जीन अगर आप किसी एनिमल के अंदर डाल दो या किसी ऑर्गेनिज्म में डाल दो, उस ऑर्गेनिज्म को हम कहते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। मतलब आपने उसके जेनेटिक मेकअप को चेंज कर दिया। या तो आप कोई जीन नया डाल सकते हो, मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करने के लिए आप या तो उसके अंदर कोई जीन को ऐड कर दो, जीन एडिशन, या तो आप कोई जीन को डिलीट कर दो, जीन डिलीशन, या तो आप उसके अंदर के किसी जीन को साइलेंस कर दो। मतलब वो जीन पहले एक्सप्रेस हो रहा था, वो पहले एक्टिव था, अब आपने उसको इनएक्टिव कर दिया, तो या तो आप उसके जीन को साइलेंस कर दो। मतलब इन तीनों में से अगर आप कुछ भी करोगे, मतलब आप उसके जीन के साथ खिलवाड़ कर रहे हो, उसके अंदर के जेनेटिक मेकअप को चेंज कर रहे हो, तब उस ऑर्गेनिज्म को हम कहेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। और जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म तीन तरीके के हो सकते हैं। अगर ये प्लांट में किया है तो हम बोलेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट। किसमें किया है? प्लांट में। अगर ये किसी एनिमल में किया है तो हम बोलेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल, ये एनिमल में किया हुआ है। अगर ये किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म में किया है तो हम बोलेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो मेरा कहने का मतलब है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स तीन तरीके के हो सकते हैं। It can be plant, it can be animal, it can be micro organisms. और जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करने के तरीके तीन हो सकते हैं। या तो आप कोई फॉरेन जीन डाल दो, या तो कोई जीन को निकाल दो, या तो किसी जीन को एक्टिव से इनएक्टिव कर दो, साइलेंस कर दो। जैसे कि ये कोई फॉरेन जीन है, मान लो फॉरेन जीन को मैं डिजायर्ड जीन भी कहता हूं। डिजायर्ड जीन, मुझे कोई जीन डालना है। अब ये जीन को जब मैं डालूंगा किसी बैक्टीरिया में, तब इस प्रोसेस को मैं कहूंगा ट्रांसफॉर्मेशन।
इस प्रोसेस को मैं क्या कहूँगा? ट्रांसफॉर्मेशन। और एक बार मैंने ये फॉरेन जीन डाल दिया, एक बार मैंने अगर ये फॉरेन जीन डाल दिया, तब वो बैक्टीरिया क्या कहलाएगा? तब वो बैक्टीरिया कहलाएगा जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म या जेनेटिकली मॉडिफाइड माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी बोल सकते हो, क्योंकि मैंने उसके जेनेटिक मेकअप को चेंज कर दिया है ना। There is a change in genetic makeup. एक दो और एग्जांपल लेते हैं। अगर मैंने ये फॉरेन जीन किसी यूकैरियोटिक सेल में डाला है, तब इस प्रोसेस को मैं कहूँगा ट्रांसफेक्शन। समझ रहे हो? अगर ये समझ रहे हो, ये ये चीज याद रखना है आपको बस। ट्रांसफॉर्मेशन क्या है, ट्रांसफेक्शन क्या है। ट्रांसफॉर्मेशन ये प्रोसेस मैं तभी यूज करूँगा अगर मैं फॉरेन जीन को किसी बैक्टीरिया या किसी प्रोकैरियोटिक सेल में डाल रहा हूँ। ये सेल कोई प्रोकैरियोटिक सेल भी हो सकता है। और ट्रांसफेक्शन ये वर्ड मैं तब यूज करूँगा जब कोई फॉरेन जीन को मैं यूकैरियोटिक सेल में डाल रहा हूँ, तब मैं ट्रांसफेक्शन वर्ड यूज करूँगा। और ऐसे जीन्स को हम ट्रांसजीन भी कहते हैं। ये फॉरेन जीन को मैं एक और नाम से कह सकता हूँ, ट्रांसजीन भी कह सकता हूँ, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन के जरिए वो अब दूसरे बैक्टीरिया में जाने वाला है। बोलो ये समझ में आया आपको?
Yes sir.
नोट डाउन कर लो इसको। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड। अब क्या क्या मेन मोटो है साइंटिस्ट का कि वो ट्रांसजेनिक प्लांट बनाना चाहता है। देखो ये वाले स्लाइड में याद रखना कि जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट को हम एक और नाम से बोल सकते हैं ट्रांसजेनिक प्लांट।
इनको हम ट्रांसजेनिक एनिमल भी कह सकते हैं, ठीक है, याद रखो। अब साइंटिस्ट लोगों का ना कुछ मकसद था ट्रांसजेनिक प्लांट प्रोड्यूस करने का, मतलब कोई ऐसा प्लांट प्रोड्यूस करना था जिसके अंदर फॉरेन जीन होगा, फॉरेन जीन होगा जिसके अंदर, सोचो फॉरेन मतलब बाहर का कोई जीन होगा, वो प्लांट में डालना है। तो वो जब जीन प्लांट के अंदर डाल देंगे तो वो प्लांट ट्रांसजेनिक प्लांट होगा। तो वो ट्रांसजेनिक प्लांट के अंदर कुछ फीचर्स होनी चाहिए, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए, समझ रहे हो मेरी बात को? उस ट्रांसजेनिक प्लांट के अंदर कुछ फीचर्स, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, वो हम देखेंगे। तो वो क्या फीचर होनी चाहिए? Ideal feature in transgenic plant, क्या आइडियल फीचर होनी चाहिए एक ट्रांसजेनिक प्लांट के अंदर? सबसे पहली फीचर होनी चाहिए कि it should be tolerance to environmental stress. Tolerance to environmental stress मतलब बाहर कितना भी धूप हो वो प्लांट फिर भी उग जाना चाहिए। हाई टेम्परेचर को भी टॉलरेट कर लेना चाहिए, या किसी नमकीले एनवायरनमेंट में भी ग्रो हो जाना चाहिए। समुद्र के किनारे तुमको पता है कि बहुत नमक होता है सॉल्ट में, तो हाई सलाइनिटी को भी टॉलरेट कर लेना चाहिए। या ऐसे जगह पे भी ग्रो हो जाना चाहिए जहाँ पे पानी बहुत कम है, ड्रॉट कंडीशन है, समझ रहे हो? तो ये सब एनवायरमेंटल फैक्टर्स है, उनको वो टॉलरेट करने की क्षमता होनी चाहिए उस प्लांट के अंदर। ये मोटो, ये ये, ये सोच देख के एक साइंटिस्ट ने ट्रांसजेनिक प्लांट प्रोड्यूस करने की ठानी है कि उसमें ऐसी ऐसी फीचर दिखनी चाहिए कि वो plant environmental stress like high temperature, high salinity, drought condition, ये सारी चीजें वो फॉलो करना चाहिए, ठीक है, वो प्लांट टॉलरेट करना चाहिए। दूसरा, makes Maximum utilization of minerals, मतलब मिनरल्स को ज्यादा से ज्यादा यूज कर लेना चाहिए। जैसे कि आपको एक बात बता दूं कि अगर ये कोई प्लांट है और ये प्लांट के रूट्स है और ये प्लांट सॉइल में है, तो ये प्लांट जितना हो सके उतना ज्यादा सॉइल के अंदर पड़े हुए मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना चाहिए। अगर ये ज्यादा एब्जॉर्ब नहीं करेगा तो क्या होगा कि वो जितने भी मिनरल्स है वो बहुत नीचे चले जाएंगे, और अगर वो मिनरल्स बहुत नीचे चले गए तब प्लांट का रूट्स इतना नीचे तक नहीं जा पाएगा कि अब उनको एब्जॉर्ब कर पाएगा। तो अब हम कहते हैं कि ये सॉइल जो है वो अब एग्जॉस्ट हो चुका है। एग्जॉस्ट मतलब खत्म हो चुका है, अब इसके ऊपर कोई भी प्लांट ग्रो नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि वो मिनरल्स पानी से पसीज पसीज के बहुत नीचे चले गए। They are beyond the reach of the roots. तो कोई भी प्लांट ऐसा होना चाहिए कि वो जितना हो सके उतना ज्यादा मिनरल्स को एब्जॉर्ब करेगा, तो मिनरल्स ज्यादा नीचे फिर नहीं जा पाएंगे। जितना एब्जॉर्ब करेंगे वो प्लांट में जाएगा, प्लांट उसको बाहर निकाल के फिर फेंकेगा, फिर नीचे जाएगा, फिर प्लांट एब्जॉर्ब करेगा, फिर प्लांट उसको निकाल के बाहर फेंकेगा। ये साइकिल रिपीट होते रहना चाहिए। ये साइकिल जो है, ये साइकिल रिपीट होते रहना चाहिए बार बार। अगर कोई प्लांट बराबर से मिनरल को यूज नहीं कर पा रहा है, अगर कोई प्लांट बराबर से मिनरल को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, तो एक स्टेज पे मिनरल्स बहुत नीचे चले जाते हैं और फिर वो प्लांट के रूट्स में फिर नहीं आ पाते। समझ रहे हो? तो हमको मिनरल्स को एग्जॉस्ट होने से बचाना है ताकि मिनरल्स ज्यादा नीचे ना चला जाए। तो कोई प्लांट ऐसा होना चाहिए जो ज्यादा से ज्यादा मिनरल्स को एब्जॉर्ब करे। यूटिलाइज का मतलब क्या बोल रहा हूं यहाँ पे, यहाँ पे यूज करे, मिनरल्स को एब्जॉर्ब करे ताकि मिनरल्स ज्यादा नीचे ना चले जाए। बोलो ये चीज समझ में आया?
Yes sir.
तो हमारा ट्रांसजेनिक प्लांट ऐसा होना चाहिए कि वो ज्यादा से ज्यादा मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना चाहिए ताकि मिनरल्स जल्दी जल्दी नीचे ना जाए। Makes maximum utilization of minerals. ठीक है, फिर next, that plant should act as biofertilizers. मतलब वो प्लांट ऐसा होना चाहिए कि उसके ऊपर हमको अलग से कोई बायो फर्टिलाइजर स्प्रे करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। वो प्लांट ऐसा होना चाहिए कि उसके ऊपर हमको कोई पेस्टिसाइड भी स्प्रे करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। It should be biopesticidal.
बायोपेस्टिसाइडल का मतलब है कि अलग से कोई पेस्टिसाइड भी स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, कीटनाशक दवा भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपने जेनेटिकली इंजीनियरिंग से या रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से कोई फॉरेन जीन को प्लांट में डाल दिया है, जिससे वो प्लांट एक ट्रांसजेनिक प्लांट बन गया है, और वो प्लांट ऐसा होना चाहिए कि उसके ऊपर अलग से आपको कोई पेस्टिसाइड्स या कोई फर्टिलाइजर स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। पांचवा चीज, बायोफोर्टिफाइड मतलब न्यूट्रिशनली रिच होना चाहिए। वो प्लांट न्यूट्रिशनली रिच होना चाहिए, मतलब उस प्लांट में से जो भी क्रॉप्स निकले हैं, उस प्लांट में से, उस ट्रांसजेनिक प्लांट में से जो भी अनाज उगा है, उस अनाज के अंदर सारे पोषण होने चाहिए, विटामिन से भरे होने चाहिए, मिनरल से भरे होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई मिनरल्स की कमी है उसके अंदर, समझ रहे हो? तो जो जो क्रॉप्स या जो प्लांट के अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बहुत सारे मिनरल न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उस प्लांट को हम बायोफोर्टिफाइड कहते हैं। बायोफोर्टिफाइड मतलब वो क्रॉप, वो अनाज या वो प्लांट न्यूट्रिशनली रिच है, उसमें, उसके हर अनाज में, उस प्लांट के हर अनाज में काफी अच्छा न्यूट्रिशन है। तो वो प्लांट भी ऐसा ग्रो होना चाहिए कि उसके अंदर न्यूट्रिशन, विटामिन एंड मिनरल्स काफी अच्छे अमाउंट में होने चाहिए, ठीक है। And last, it should have increased life span, उसका लाइफ स्पैन भी ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी के टाइम पे, पोस्ट हार्वेस्टिंग के टाइम पे डिस्ट्रॉय नहीं होना चाहिए। ये पोस्ट हार्वेस्टिंग वाला पॉइंट बाद में समझ में आएगा, पहला तो इतना याद रखो, उसका लाइफ स्पैन ज्यादा होना चाहिए। ये कुछ फीचर्स होनी चाहिए हमारे ट्रांसजेनिक प्लांट के अंदर। किस प्लांट के अंदर? ट्रांसजेनिक प्लांट के अंदर। ट्रांसजेनिक प्लांट का मतलब मैंने आपको अभी भी बताया, वो प्लांट जिसके अंदर हमने फॉरेन जीन डाला हुआ है, ऐसे प्लांट को हम जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट भी कहते हैं। आ गई बात समझ में? बताइए।
Yes sir.
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको ऐसा प्लांट बता रहा हूं ऐसा प्लांट बताऊँगा जो जिस प्लांट को मुझे अलग से कोई फर्टिलाइजर डालने की जरूरत नहीं है, उस प्लांट में मुझे अलग से कोई फर्टिलाइजर डालने की जरूरत नहीं है। मतलब मैं कौन सा प्लांट बनाने जा रहा हूं? मैं बनाने जा रहा हूं बायो फर्टिलाइजर वाला प्लांट। देखते हैं कैसे। आइए हम लोग आज यही चार एग्जाम्पल करेंगे। बायो फर्टिलाइजर वाला कर देंगे, बायो पेस्टिसाइड्स वाला कर देंगे, बायो फोर्टिफाइड कर देंगे और एक इंक्रीज लाइफ स्पैन कर देंगे। ये चार टॉपिक करेंगे। तो बायो फर्टिलाइजर वाला प्लांट देखते हैं कैसे बनाया। देखो यहाँ पे एक प्लांट है, अगर ये प्लांट को ग्रो होना है ना तो उसको नाइट्रोजन चाहिए। ये प्लांट को क्या चाहिए? नाइट्रोजन चाहिए सबसे ज्यादा। इसको नाइट्रोजन क्यों चाहिए? क्योंकि नाइट्रोजन जो होता है, तुमको पता है कि नाइट्रोजन क्या-क्या बनाने के लिए काम आता है। तुमको पता है कि नाइट्रोजन जो होता है उससे अमीनो एसिड बनते हैं। नाइट्रोजन से क्या बनता है? अमीनो एसिड। और अमीनो एसिड से क्या बनेगा? प्रोटीन बनेगा। और आपको पता है protein are the building blocks of the body. तो याद रखना कि एक प्लांट को नाइट्रोजन चाहिए और नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। ऐसी बात नहीं है कि नाइट्रोजन नहीं है, नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है, पर वो N2 के फॉर्म में है। N2 का मतलब क्या होता है कि एक नाइट्रोजन और दो नाइट्रोजन है, दो नाइट्रोजन है पर उनके बीच में ट्रिपल बॉन्ड है। तो प्लांट ये वाले नाइट्रोजन को डायरेक्टली यूज नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि ये इसको यूज करने के लिए ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ना होगा और ये ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी खर्च हो जाएगी, जो कि प्लांट अफोर्ड ही नहीं कर सकता। इसके लिए प्लांट एटमॉस्फेयर में पड़े हुए नाइट्रोजन को कभी यूज नहीं कर पाएगा। आपको पता है कि हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में, अर्थ के एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन है, है ना? 78% क्या है? नाइट्रोजन है हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में। जबकि 21% क्या है? 21%
ऑक्सीजन।
ऑक्सीजन है। वेरी गुड। तो 21% ऑक्सीजन है और बाकी का 1% अदर गैसेस है। तो इतना ज्यादा एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है, उसके बावजूद भी प्लांट नाइट्रोजन को यूज नहीं कर सकता, क्योंकि एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन N2 के फॉर्म में, N और N के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, plant can not break down this triple bond. अब एक बड़ी काम की चीज है, एक बैक्टीरिया है, एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है राइजोबियम। राइजोबियम करके एक bacteria, it's a gram negative bacteria. Gram negative का मतलब इसका सेल वॉल थिन होता है, पतला होता है। तो ये बैक्टीरिया जो आप देख रहे हो, ये बैक्टीरिया ये बैक्टीरिया जो आप देख रहे हो, और ये बैक्टीरिया के अंदर एक एंजाइम है, इसका नाम मैं लिख रहा हूं, ये एक एंजाइम है बैक्टीरिया के अंदर। इस एंजाइम का नाम है नाइट्रोजिनेस। इस एंजाइम का नाम क्या है? नाइट्रोजिनेस करके एंजाइम है। ये नाइट्रोजिनेस एंजाइम क्या करता है? ये नाइट्रोजिनेस एंजाइम एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर देता है नाइट्रेट्स में, और नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करके किसको देगा? ये प्लांट को देगा। नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करके किसको देता है? ये प्लांट को देता है ये, क्योंकि प्लांट नाइट्रेट्स को यूज कर सकता है। प्लांट नाइट्रोजन को तो नहीं यूज कर सकता, बट प्लांट नाइट्रेट्स को यूज कर सकता है, और नाइट्रेट्स के अंदर भी नाइट्रोजन होता है। तो क्या होता है कि ये बैक्टीरिया प्लांट के रूट्स में रहता है एक्चुअली। अगर मैं ये प्लांट बना रहा हूं, यहां पे वापस बनाता हूं, अगर मैं ये प्लांट बना रहा हूं तो ये बैक्टीरिया इस प्लांट के रूट्स में रहता है, और रूट्स में ऐसे छोटे-छोटे ऐसे गांठें पड़ जाते हैं रूट्स में, ऐसे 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 गांठें पड़ जाते हैं। ये गांठें जो पड़ गए इनको हम बोलते हैं क्राउन गॉल डिजीज। ये एक डिजीज है जिसे हम क्या कहते हैं? क्राउन गॉल डिजीज। ये देखो रूट्स में क्राउन गॉल डिजीज कहते हैं हम। अभी के लिए मैं इसको रब कर रहा हूं, तुम लोग अभी के लिए क्या याद रखोगे? ये रूट्स के अंदर स्वेलिंग आ जाती है, और ये जो स्वेलिंग है ये क्यों है? क्योंकि इसके अंदर कौन रह रहा है? बैक्टीरिया रह रहा है। तो ये एक टाइप का क्या दिखता है? सिम्बायोटिक म्यूचुअलिज्म दिखता है। सिम्बायोटिक म्यूचुअलिज्म का मतलब क्या होता है कि प्लांट के अंदर बैक्टीरिया है, है ना, प्लांट के अंदर बैक्टीरिया रह रहा है, तो बैक्टीरिया को क्या फायदा मिल रहा है प्लांट से? फूड एंड शेल्टर, है ना। बैक्टीरिया को प्लांट से क्या मिल रहा है? फूड एंड शेल्टर। बदले में प्लांट को बैक्टीरिया से क्या मिल रहा है?
नाइट्रेट।
वेरी गुड, नाइट्रेट्स मिल रहा है। मतलब मैं डायरेक्टली बोल दूंगा नाइट्रेट्स मिल रहा है, which is a source of nitrogen.
तो ऐसा है कि राइजोबियम बैक्टीरिया एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जो कि सॉइल में रहता है। ये बैक्टीरिया किधर रहता है? सॉइल में रहता है। और ये यूजुअली प्लांट के रूट्स को अफेक्ट करता है। अब ये देखा गया कि जिस सॉइल में राइजोबियम है ना, उस सॉइल के अंदर नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा होता है। कैसे? क्योंकि ये बैक्टीरिया के अंदर एक एंजाइम है जिसका नाम है नाइट्रोजिनियस एंजाइम। ये एंजाइम क्या करता है? एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करके देता है और यही नाइट्रेट्स प्लांट बाद में एब्जॉर्ब कर लेता है। तो साइंटिस्ट ने देखा कि अरे ये बैक्टीरिया बड़ी काम की चीज़ है। तो साइंटिस्ट ने सोचा अरे बैक्टीरिया तो छोड़ो, इस बैक्टीरिया के अंदर का ये एंजाइम बड़ा काम का चीज़ है, क्योंकि ये एंजाइम जो है वो एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स में कन्वर्ट कर रहा है। तो साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, ये एंजाइम जो है, ये एंजाइम को कोड करने वाला जीन इस बैक्टीरिया में से निकाला। बिकॉज़ आपको पता है कि एंजाइम्स भी प्रोटीन से बने और हर प्रोटीन जो है वो जीन से बनता है बाय ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन। तो नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं। तुम लोगों को पता है ना ऑलरेडी कि डीएनए से पहले आरएनए बनता है, एमआरएनए, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। फिर आरएनए से क्या बनता है? प्रोटीन, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम? ट्रांसलेशन। और यही प्रोटीन आगे जाके क्या बन जाता है? एंजाइम बन जाता है। तो अगर मैं कह रहा हूँ कि एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है राइजोबियम, तो ये राइजोबियम बैक्टीरिया, ये राइजोबियम बैक्टीरिया जो है, राइट, इसके अंदर एंजाइम है जिसका नाम है नाइट्रोजिनेस। अगर इसमें ये एंजाइम है नाइट्रोजिनेस, तो ये नाइट्रोजिनेस को कोड करने वाला जीन भी होगा कि नहीं होगा इसके अंदर, बताइए। ये नाइट्रोजिनेस करके अगर ये एंजाइम है तो डेफिनेटली अगर ये एंजाइम है तो इसको कोड करने वाला कोई ना कोई तो जीन होगा ही ना इस बैक्टीरिया के अंदर।
Yes sir. Yes sir.
तो साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, ये जीन को निकाला उन्होंने, they have extracted this gene, ये जीन को निकाला उन्होंने, ये जीन को निकाला और ये जीन को निकाल के उन्होंने किसमें डाला, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस में डाला। तुमको पता है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस तुमने बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ा हुआ है, राइट? इस बैक्टीरिया, इस बैक्टीरिया का नाम क्या है?
Yes sir.
एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस।
Sir E. coli
देखो मुझे एक बात बताओ कि ये नाइट्रोजनस एंजाइम को कोड करने वाला जीन हम किसमें डाल रहे हैं? किसी बैक्टीरिया में डालेंगे कि किसी प्लांट में डालना चाहते हैं?
plant.
तो प्लांट में डालने के लिए हम कौन सा वेक्टर यूज करते हैं? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस यूज करते हैं।
समझ में आया? इसको हम use as a vector, as a vector, क्योंकि ये पहुंचाएगा, इस जीन को पहुंचाएगा प्लांट के जीनोम में।
Yes sir.
अगर एनिमल सेल में डालना होता तो मैं रेट्रोवायरस यूज करता, याद रखना। अगर तुम किसी फॉरेन जीन को किसी एनिमल सेल में डालना चाहते हो तो आप रेट्रोवायरस यूज करते हो एज अ वेक्टर। पर अगर आप अपने फॉरेन जीन को किसी प्लांट में डालना चाहते हो तो आप वेक्टर के तौर पे एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस को यूज करते हो, क्योंकि ये भी यूजुअली प्लांट के रूट्स को अफेक्ट करता है। आया समझ में? Tell me yes और no.
Yes sir.
Okay, now तुमको पता है कि एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस के अंदर ये प्लाज्मिड होता है, ये ऐसा प्लाज्मिड होता है, इसको हम टीआई प्लाज्मिड कहते हैं। और इस टीआई प्लाज्मिड के अंदर हमने क्या लगा दिया, अपना नाइट्रोजनस एंजाइम वाला जीन लगा दिया, और इस प्लाज्मिड को हम कहते हैं TI plasmid, tumour inducing plasmid. और ये उसका खुद का जेनेटिक मटेरियल है। और ये बैक्टीरिया को अब हम किससे इन्फेक्ट करेंगे, प्लांट से इन्फेक्ट करेंगे, ये प्लांट से इन्फेक्ट करेंगे। तो जब ये प्लांट से इन्फेक्ट करेंगे तो ये बैक्टीरिया जाके प्लांट के रूट्स को जब ये इन्फेक्ट करेगा तो साथ ही साथ ये जीन भी प्लांट में चला जाएगा कि नहीं?
Yes sir.
और अगर ये जीन चला गया तो प्लांट खुद से क्या बना सकता है फिर?
Nitrogenase.
और अगर प्लांट खुद से नाइट्रोजनस बनाएगा तो प्लांट खुद से ही एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स में कन्वर्ट कर लेगा कि नहीं?
Yes sir.
तो क्या मुझे इस प्लांट को अलग से कोई फर्टिलाइजर डालने की जरूरत है?
No sir.
तो ये होगा एक टाइप का ट्रांसजेनिक प्लांट या जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट। तो यही देख लो, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या बोलता है, आप दो अलग-अलग स्पीशीज के जीनोम को मिला के एक नया स्पीशीज उसके जेनेटिक मटेरियल में चेंज कर रहे हो ना आप। आप प्लांट के जेनेटिक मटेरियल में किसका जीन ऐड कर रहे हो, इस बैक्टीरिया का जीन ऐड कर रहे हो। अगर आप कोई भी फॉरेन जीन किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर डाल दोगे तो वो ऑर्गेनिज्म हो जाएगा जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। तो आपने किया क्या, ये राइजोबियम बैक्टीरिया के अंदर ये जो एंजाइम है इसको कोड करने वाला कोई जीन था, वो जीन आपने लिया, उसको निकाला, उसके जीन को आपने एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिशियंस के टीआई प्लाज्मिड में लगा दिया और बाद में इस बैक्टीरिया को इस प्लांट के साथ इन्फेक्ट किया। तो ये जो नाइट्रोजनस कोड करने वाला जीन था वो प्लांट के जीनोम के अंदर लग गया अब ये प्लांट खुद से नाइट्रोजनस एंजाइम बना रहा है मतलब ये खुद से एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करेगा। मतलब इस प्लांट को हमको अलग से फर्टिलाइजर नाइट यूरिया वगैरह डालने, अमोनिया वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। पता है ना, यूरिया और अमोनिया प्लांट को देते हैं एज अ फर्टिलाइजर तो इस यूरिया और अमोनिया के अंदर भी नाइट्रोजन होता है। तो हमको इसको अलग से क्या कोई केमिकल फर्टिलाइजर डालने की ज़रूरत है?
No sir.
तो सही बात है, हर किसान बोलेगा, अरे मेरे को यही वाला प्लांट चाहिए यार, मेरा पैसे बच जाएगा। डोज, कितना डोज डालना है कुछ पता नहीं, उसका भी कुछ प्रॉब्लम नहीं रहेगा। और केमिकल फर्टिलाइजर्स खरीदने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, पैसे बचेंगे। क्योंकि प्लांट के अंदर आपको अलग से कोई फर्टिलाइजर डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है, क्योंकि ये प्लांट खुद से एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स में कन्वर्ट कर रहा है। तो ये प्लांट की प्रोडक्टिविटी ज़्यादा रहेगी कि कम रहेगी अनाज ग्रो करने की?
ज़्यादा।
हाँ तो इस तरह से हमने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप Study किया act as a bio fertiliser वाला। तो ऐसे प्लांट प्रोड्यूस करने के लिए आप कौन सा जीन डाल रहे हो? नाइट्रोजिनस को कोड करने वाला जीन डाल रहे हो। और नाइट्रोजिनस को कोड करने वाले जीन्स को हम कहते हैं निफ जीन्स। इस जीन्स का नाम क्या होता है? निफ जीन्स। निफ जीन्स मतलब नाइट्रोजन फिक्सेशन जीन। निफ का फुल फॉर्म क्या होता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन जीन। सिंपल। ये नोट डाउन कर लो फटाक से कि पीछे जाऊँ मैं, ये कर लो फटाक से और पीछे वाला कर लो। ये वाला नोट डाउन किया आप लोगों ने?
Yes sir.
ये वाला देखेंगे, ये वाला देखेंगे। अब हम ऐसा ट्रांसजेनिक प्लांट बनाना चाहते हैं जो कि जिस पर कोई भी हमको पेस्टिसाइड स्प्रे करने की ज़रूरत ना पड़े, अलग से कीटनाशक की दवा, क्योंकि वो भी महँगा होता है, है ना। तो देखो क्या होता है। तो अब इस केस में एक बैक्टीरिया है, और ये जो बैक्टीरिया है, इस बैक्टीरिया के पास एक जीन है, इस जीन को कहते हैं क्राइजीन। इस जीन का नाम क्या है? क्राइजीन। और ये क्राइजीन के वजह से, बहुत छोटा दिख रहा है मुझे लग रहा है, आई थिंक इसको रब करता हूं, थोड़ा बड़ा बनाता हूं, ठीक है। ये बैक्टीरिया के पास जीन्स है, इस जीन को हम कहते हैं क्राइजीन, और इस जीन से एक प्रोटीन बनता है, इस प्रोटीन को हम बोलते हैं क्राई प्रोटीन। फिलहाल ये जीन का नाम क्या है? क्राई जीन। और ये क्राई जीन से प्रोटीन बनता है, उसे हम क्या कहते हैं? Cry protein. क्राई जीन की मदद से क्या बना? क्राई प्रोटीन बना, ठीक है। क्राई जीन की मदद से क्या बना? क्राई प्रोटीन बना। और ये देखा गया रिसर्च में कि अगर ये क्राई प्रोटीन किसी इंसेक्ट के गट में गया, किसी इंसेक्ट के पेट में गया, तो वो इंसेक्ट मर जाता है। क्योंकि होता क्या है वो हम बाद में देखेंगे। ये बैक्टीरिया बड़ी काम की लग रही थी लोगों को। इस बैक्टीरिया का नाम था बैसिलस थुरिंजिएंसिस। ये वो बैक्टीरिया का नाम है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ये बैक्टीरिया का नाम है। शॉर्ट फॉर्म में इसे बीटी भी कह देते थे, बीटी। मैं वापस रिपीट करता हूं, ये बैक्टीरिया था, इसके पास एक जीन था क्राई जीन, इस जीन की वजह से इसमें एक प्रोटीन बनता था क्राई प्रोटीन। और साइंटिस्ट लोगों ने रिसर्च करके ये देखा था कि अगर ये क्राई प्रोटीन किसी इंसेक्ट के पेट में चला गया तो वो इंसेक्ट मर जाएगा। तो साइंटिस्ट लोगों ने सोचा कि अरे इंसेक्ट को मारने के लिए लोग इतना महंगा महंगा पेस्टिसाइड्स खरीदते हैं, है ना, इंसेक्टिसाइड्स पेस्टिसाइड्स खरीदते हैं, क्यों ना ये क्राई जीन ही निकाल के किसी प्लांट में डाल दे। सिंपल, मतलब क्या बोल रहा हूं मैं कि इसी प्लांट से हम क्या निकालेंगे, क्राइजीन निकालेंगे, इस प्लांट से हमने क्या निकाला? क्राई जीन निकाला। इस जीन को किसमें डाल दो? वेक्टर में डाल दो। ये वेक्टर का ये वेक्टर जो है, इसका नाम होगा एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिशियंस। उसके टीआई प्लाज्मिड में लगा दो। और ये इसको किससे इन्फेक्ट कर दो? प्लांट से इन्फेक्ट कर दो। पर यूजुअली ये जो प्लांट था, ये कॉटन प्लांट था। क्यों? क्योंकि कॉटन प्लांट के अंदर बहुत ज़्यादा डिज़ीज़ हो जाता था और डिज़ीज़ हो जाने की वजह से कॉटन प्लांट की प्रोडक्टिविटी खराब हो जाती थी। क्योंकि कॉटन प्लांट का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है है ना? कपड़े की इंडस्ट्री, पूरा सब गारमेंट्स, पूरा सब कुछ कॉटन प्लांट के ऊपर ही निर्भर है। और वो टाइम पे कॉटन प्लांट में डिज़ीज़ बहुत ज़्यादा हो जाता था, जिससे कॉटन प्लांट की प्रोडक्टिविटी कम हो जाती थी। तो साइंटिस्ट लोगों ने क्या सोचा कि ये क्राई जीन निकाल के इस वेक्टर में डाल दो, जो कि ये बैक्टीरिया है, और इस बैक्टीरिया को इस प्लांट से इन्फेक्ट कर दो। तो ये क्राई जीन जो है, वो इस प्लांट के जीन में चला गया। तब इस प्लांट को हम कहते हैं बीटी कॉटन। इस प्लांट को हम क्या कहते हैं? बीटी कॉटन, जो कि एक टाइप का कैसा प्लांट होगा बताओ? नॉर्मल प्लांट होगा कि ट्रांसजेनिक प्लांट होगा?
Sir transgenic.
तो याद रखना BT cotton first transgenic plant है। It is the first transgenic plant. पहली बार जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट जो बना वो बीटी कॉटन था। इसका नाम बीटी कॉटन इसके लिए पड़ा क्योंकि इसके अंदर किस बैक्टीरिया का जीन्स है? बैसिलस थुरिनजेंसिस का जीन्स है। इसके लिए इसका नाम पड़ा बीटी कॉटन। ये पहला ट्रांसजेनिक प्लांट था। तो इस प्लांट को डिज़ीज़ नहीं हो रहा था क्योंकि इस प्लांट के अंदर क्राई जीन प्रेजेंट था। बैसिलस थुरिनजेंसिस का क्राई जीन प्रेजेंट था, मतलब ये प्लांट खुद से क्राई प्रोटीन बना रहा था। और जब इस प्लांट के ऊपर कोई इंसेक्ट आके बैठता था तो क्या होता था कि जब वो लीव्स को खाता था तो लीव्स के अंदर सेल है और सेल के अंदर ये क्राई प्रोटीन होता था। तो याद रखना कि ये क्राई प्रोटीन का कैसा क्राइटेरिया था, इस ये क्राई प्रोटीन के बाहर क्रिस्टल था, अंदर था क्राई प्रोटीन पर बाहर क्रिस्टल था, बाहर की तरफ़ क्या था? क्रिस्टल था। इसके लिए इसका पूरा नाम है क्रिस्टलाइजेबल प्रोटीन, क्रिस्टलाइजेबल प्रोटीन, क्योंकि बाहर से क्रिस्टल था। और क्रिस्टलाइजेबल प्रोटीन जो था वो इनएक्टिव था। क्या था वो? इनएक्टिव था। इसके लिए हम इसको प्रोटॉक्सिन भी कहते थे, प्रोटॉक्सिन। और जैसे ये क्रिस्टलाइजेबल प्रोटीन, इसके लिए इसका नाम क्राई प्रोटीन पड़ा। क्रिस्टलाइजेबल प्रोटीन फुल फॉर्म है, शॉर्ट फॉर्म क्या है? क्राई प्रोटीन। क्राई का मतलब क्रिस्टलाइजेबल, क्रिस्टलाइजेबल का मतलब बाहर से क्रिस्टल था। जब ये प्रोटीन किसी इंसेक्ट के गट में जाता था, किसी इंसेक्ट के पेट में जाता था, तो इंसेक्ट के गट के अंदर, ये इंसेक्ट का गट है मान लो, ये इंसेक्ट का क्या है? गट है। तो जैसे ये इंसेक्ट के गट में गया तो इंसेक्ट के गट में क्या होता था? अल्कलाइन कंडीशन होता था।
और अल्कलाइन कंडीशन क्या करता था, वो बाहर के क्रिस्टल को डिसॉल्व कर देता था। तो बाहर के क्रिस्टल को डिसॉल्व कर दिया तो अब खाली ये प्रोटीन बच गया। और ये प्रोटीन जैसे ही बाहर का क्रिस्टल डिसॉल्व होता था, ये प्रोटीन एक्टिवेट हो जाता था अल्कलाइन कंडीशन में। तो मैं इसको कहूँगा क्राय प्रोटीन। पर ये क्राय प्रोटीन एक्टिव फॉर्म है कि इनएक्टिव फॉर्म है, बताइए?
एक्टिव फॉर्म है।
ये एक्टिव फॉर्म है, इसके लिए इसको टॉक्सिन भी कहते हैं, जबकि इसको हम प्रोटॉक्सिन कहते थे क्योंकि ये इनएक्टिव फॉर्म में था। ये अब एक्टिव फॉर्म है। कैसे एक्टिव हो गया? बस वो क्रिस्टल जो था ना बाहर का, वो डिसॉल्व हो गया अल्कलाइन कंडीशन में। तो बाहर का क्रिस्टल डिसॉल्व होने की वजह से वो प्रोटीन इनएक्टिव से एक्टिव हो गया। और जब ये प्रोटीन, जब ये प्रोटीन इंसेक्ट में, इंसेक्ट के गट की सेल पे जाके अटैच हुआ, ये सेल पे जाके अटैच हुआ और सेल के अंदर लिसिस कर दिया। लिसिस का मतलब होता है, लिसिस का मतलब होता है कि सेल के, सेल के मेम्ब्रेन को जाके ब्रेक कर दिया, जिससे सेल में पानी भरने लगा। सेल क्या होने लगा? स्वेल। सेल जो है वो स्वेल हो गया। और बाद में पहले तो ये सेल पे बाइंड होके सेल पे पोर क्रिएट किया, उससे सेल में पानी भरने लगा और सेल स्वेल हो गया और बाद में सेल बर्स्ट हो गया। और सेल बर्स्ट होने की वजह से कोई डाइजेशन नहीं होगा और इंसेक्ट लास्ट में लास्ट किल हो जाएगा। मैं एक बार वापस से प्रोसेस को रिपीट करता हूं। हुआ क्या यहाँ पे देखो, देखो हमने क्राइजीन, बैक्टीरिया के अंदर के क्राइजीन को किसमें डाला? ले दे के लास्ट में लास्ट इस प्लांट में डाला। तो इस प्लांट के हर सेल के अंदर क्राइजीन होगा। अग्री करते हो कि नहीं? इस प्लांट के हर सेल में क्या होगा? क्राइजीन होगा। मतलब हमने हर सेल के अंदर क्राइजीन होगा तो वो क्राइजीन कौन सा प्रोटीन बना रहा होगा? ये वाला प्रोटीन। पर ये प्रोटीन प्लांट को इन्फेक्ट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इसको एक्टिव होने के लिए अल्कलाइन कंडीशन चाहिए। और अल्कलाइन कंडीशन कहां मिलेगा? इंसेक्ट के पेट में मिलेगा। तो जब कोई इंसेक्ट बैठेगा और वो प्लांट के लीफ को खाएगा, इसका मतलब उसके पेट में ये प्रोटीन जाएगा। ये प्रोटीन के बाहर क्रिस्टल था, ये इनएक्टिव फॉर्म में है, इसके लिए हम इसको प्रोटॉक्सिन कह रहे हैं। जैसे ही वो इंसेक्ट के पेट में जाएगा, अब क्योंकि इंसेक्ट के पेट में अल्कलाइन कंडीशन है तो बाहर का क्रिस्टल डिसॉल्व हो जाएगा और वो क्रिस्टल डिसॉल्व होने से वो प्रोटीन एक्टिव हो जाएगा, तब हम उसको टॉक्सिन कहेंगे। और ये प्रोटीन जाके इंसेक्ट के स्टमक के लाइनिंग में जो सेल है ना, उधर जाके बाइंड हो जाएगा।
और उस सेल के अंदर एक छोटा सा होल बना देगा। अब वो सेल के अंदर होल बनाने के से क्या होगा, उस सेल में पानी भरने लगेगा और वो सेल बर्स्ट हो जाएगा। एक बार स्टमक के अंदर की लाइनिंग की सारे सेल अगर बर्स्ट हो गए तो इंसेक्ट कुछ भी खाना नहीं पचा सकता, लास्ट लास्ट इंसेक्ट मर जाएगा। बोलो ये चीज समझ में आया तुमको?
Yes sir.
तो क्या मेरे को इस कॉटन प्लांट के ऊपर, क्या मेरे को इस कॉटन प्लांट के ऊपर अलग से कोई पेस्टिसाइड स्प्रे करने की जरूरत है?
No sir.
तो ये एक टाइप का बायो पेस्टिसाइडल प्लांट हुआ कि नहीं?
Yes sir.
तो मैंने बायोटेक्नोलॉजी के एप्लीकेशन से मैंने ऐसा ट्रांसजेनिक प्लांट प्रोड्यूस किया जिस प्लांट के अंदर मेरे को कोई अलग से पेस्टिसाइड्स या इंसेक्टिसाइड स्प्रे करने की जरूरत नहीं है। और मैं एक बार वापस ये प्रोसेस रिपीट करता हूं। मैंने तुम लोगों को कहा कि एक बैक्टीरिया जिसका नाम है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, और उसके स्पोर्स में, ये उसका सपोज स्पोर्स है, तो उसके स्पोर्स के अंदर क्राई प्रोटीन पाया जाता था। अब सीधी सी बात है, अगर कोई प्रोटीन पाया जा रहा है तो उसको कोड करने वाला जीन भी होगा, उसको बोलते हैं क्राई जीन। तो ये क्राई जीन से कोड करके ये प्रोटीन बनता था जिसको हम क्राई प्रोटीन बोलते थे, और अगर ये इंसेक्ट के पेट में जाता था तो इंसेक्ट मर जाता था। ये साइंटिस्ट लोगों ने रिसर्च करके पता कर लिया था। तो साइंटिस्ट लोगों ने सोचा कि ये क्राई प्रोटीन बड़ी काम की चीज है, तो उन्होंने ये क्राई प्रोटीन न डाल के क्राई जीन को निकाल के ले दे के प्लांट में डाला, और उस प्लांट के हर सेल में क्राई जीन था, तो सीधी सी बात है उस प्लांट के हर सेल में क्राई प्रोटीन बनेगा। तो जब कोई इंसेक्ट इस प्लांट के लीव्स को खाएगा, इसका मतलब उसके भी पेट में क्राई प्रोटीन जाएगा। अब उसके पेट में अल्कलाइन कंडीशन की वजह से ये क्राई प्रोटीन इनएक्टिव से एक्टिव हो जाता था, क्योंकि क्रिस्टल जो था वो बाहर का डिसॉल्व हो जाता था। और जैसे ही एक्टिव होता था ये प्रोटीन जाके उस इंसेक्ट के पेट की लाइनिंग में जो सेल्स है उसको बाइंड होके उसमें छोटा सा होल बना देता था, और होल बनने के से वो सेल में पानी भर के वो सेल फूल के बर्स्ट हो जाता था, जिससे इंसेक्ट खाना कभी पचा नहीं पाता था और वो मर जाता था लास्ट में लास्ट। तो ऐसा जो प्लांट था ये एक टाइप का ट्रांसजेनिक प्लांट था जिसमें हमको अलग से कोई भी पेस्टिसाइड स्प्रे करने की जरूरत नहीं पड़ी। तो ये क्राइजीन जो है ना, ये बहुत अलग अलग टाइप के है क्राइजीन। जैसे कि एक क्राइजीन है जिसका नाम है क्राई वन ए सी, समझ रहे हो, क्राई वन ए सी। ये वाला जीन किसको किल करने के लिए काम आएगा? कॉटन बोलवर्म को किल करने के लिए काम आएगा। कॉटन बोलवर्म करके एक इंसेक्ट का नाम है, उसको किल करने के लिए काम आएगा। एक और जीन है जिसका नाम है क्राई टू ए बी, ये भी कॉटन बोलवर्म को ही किल करने के लिए काम आएगा। फिर एक और जीन है क्राई वन ए बी, ये कॉर्न बोरर को किल करने के लिए काम आएगा।
कॉर्न बोरर करके एक इंसेक्ट का नाम है, उसको किल करने के लिए काम आएगा ये। तो मेरा बोलने का मतलब है कि ये जो अलग अलग ये अलग अलग क्राइजीन हमको मिला है, ये अलग अलग स्ट्रेन्स ऑफ बैसिलस थुरिंजिएंसिस से एक्सट्रैक्ट किया गया है। बैसिलस थुरिंजिएंसिस एक बैक्टीरिया है, पर याद रखना ये एक ही बैक्टीरिया नहीं है, इसके अलग अलग वेरिएंट है। जैसे कोविड वायरस के कैसे है ना, कोविड वायरस जो है, कोरोना वायरस, उसके कितने अलग अलग वेरिएंट है, डेल्टा, ओमेगा, ओमाइक्रॉन, अल्फा, कितने अलग अलग स्ट्रेन्स अवेलेबल होते हैं। वैसे ही बैसिलस थुरिंजिएंसिस के भी अलग अलग स्ट्रेन्स है और अलग अलग स्ट्रेन से अलग अलग टाइप के क्राइजीन्स को एक्सट्रैक्ट किया गया है, जो अलग अलग टाइप के इंसेक्ट को किल करते हैं। So different crygenes been extracted from, मैं यहां पे लिख रहा हूं, different cry genes have been extracted from different strains. अलग अलग क्राइजीन अलग अलग स्ट्रेन के बैक्टीरिया से एक्सट्रैक्ट की गई है। ऐसा नहीं है कि ये सारे के सारे अलग अलग क्राइजीन किसी एक ही बैक्टीरिया से निकली है, नहीं, अलग अलग क्राइजीन अलग अलग बैक्टीरिया से आइसोलेट की है जो कि अलग अलग टाइप के इंसेक्ट को किल करती है। तो इधर से एक क्वेश्चन और क्या बनता है कि आप कौन सा क्राइजीन सिलेक्ट करोगे वो डिपेंड करता है कि आप किस टाइप के इंसेक्ट को किल करना चाहते हो और वो क्राइजीन किस टाइप के प्लांट में डालना चाहते हो। सो, एक और पॉइंट यहां पे आएगा कि the type of cry gene selected is depend on the type of cry gene selected is depend on the type of plant and type of insect to kill. कि आप किस टाइप के इंसेक्ट को किल करना चाहते हो और वो जीन को किस टाइप के प्लांट में डाल रहे हो, उस पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा क्राइजीन सिलेक्ट कर रहे हो। बोलो ये पार्ट समझ में आया? जैसे कि जैसे कि cry one AC, cry one AC वाला जीन आप सिलेक्ट करोगे तभी जब आपको पता है कि ये मेरे को कॉटन प्लांट में डालना है और किसको किल करना है, कॉटन बोलवर्म को किल करना है।
Yes sir.
तो कौन सा जीन आप सिलेक्ट करोगे वो डिपेंड कर रहा है कि आप किस प्लांट में डाल रहे हो और किस टाइप के इंसेक्ट को आप किल कर रहे हो। बोलो आई बात समझ में ये चीज?
Yes sir.
अब क्राई वन ए बी किस किस प्लांट में डालेंगे हम बताओ सोच समझ के।
सर कॉटन के।
क्राई वन ए बी बोला मैंने, cry one A B.
Sir corn के।
कॉटन की कॉर्न,
कॉर्न।
कॉर्न मतलब मकाई, और वो इंसेक्ट होगा कॉर्न बोरर। तो सीधी सी बात है, कॉर्न बोरर किस प्लांट को अफेक्ट करता है? कॉर्न को। कॉटन बोलवर्म किस प्लांट को अफेक्ट कर रहा है? कॉटन को। तो आपका जीन जो है वो जो आप सिलेक्ट करें वो सोच समझ के सिलेक्ट करोगे। ऐसा नहीं है कि क्राई वन ए बी आपने कॉटन बोलवर्म को किल करने के लिए यूज किया है, नहीं। क्राई वन ए बी आप सिर्फ कॉर्न बोरर को किल करने के लिए यूज करोगे क्योंकि उसको कॉर्न प्लांट में डाल रहे हो। अब ये जो तीनों भी जीन्स है ना, वो एक वाइड वैरायटी के रेंज के इंसेक्ट्स को किल करने के लिए यूज किया जाता है। समझ रहे हो? मैं इधर लिख रहा हूँ डिफरेंट, ये, ये जितने भी क्राई जीन्स है, these cry genes are used to kill widely range या wide variety of insects. ये जो क्राइजीन यूज की जाती है वो बहुत सारे कैटेगरी के इंसेक्ट्स को किल करने के लिए यूज किया जाता है। जैसे कि एक क्लास है लेपिडोप्टेरन, इसमें कौन से इंसेक्ट्स आते हैं? Tobacco budworm and army worm. Tobacco budworm and army worm, ऐसे इंसेक्ट्स को किल करने के लिए यूज की जाती है। दूसरा आता है, दूसरा क्लास आता है डिप्टेरन्स, इसमें कौन से आते हैं? इसमें आते हैं मस्कीटोज एंड फ्लाइज। फिर एक क्लास आता है जिसको हम बोलते हैं सिलोप्टेरन्स, इसमें यूजुअली कौन से आते हैं? बीटल्स। तो ये जितने भी क्राइजीन्स है ना, ये बहुत ही वाइड वैरायटी के इंसेक्ट्स को किल करने के लिए यूज की जाती है। ये कुछ क्लास बताए जैसे लेपिडोप्टेरन्स, डिप्टेरन्स, सिलोप्टेरन्स, ये ऐसे ऐसे कुछ वैरायटी बताई गई है। बोलो, is that clear everyone?
समझ में आ रहा है ये चीज?
Sir. Yes sir.
Okay good. तो इस तरह से हमने अब कौन से टाइप का ट्रांसजेनिक प्लांट प्रोड्यूस किया है? बायो फर्टिलाइजर वाला कि बायो पेस्टिसाइड वाला?
Sir, pesticide.
यस। तो याद रखना कि सबसे पहला हमने ये ये वाला प्लांट अभी प्रोड्यूस कर लिया, ये वाला एक्ट एज अ बायोपेस्टिसाइडल वाला। इसका एग्जांपल बीटी कॉटन। और बीटी कॉटन के बारे में एक पॉइंट क्या बोला, it is the first transgenic plant to be produced. पहला कोई जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट प्रोड्यूस किया गया था वो बीटी कॉटन ही था। पर याद रखना बीटी कॉटन तो फर्स्ट था, पर इसके बाद कुछ और ट्रांसजेनिक प्लांट प्रोड्यूस किए गए जिनमें बैसिलस थुरिनजेंसिस का ही जीन गया हुआ था, जैसे कि BT rice, BT soybean, BT corn, BT tomato and BT potato. ये ऐसे प्लांट प्रोड्यूस किए गए जिनमें बैसिलस थुरिनजेंसिस का क्राई जीन लिया गया था। क्राई जीन का मतलब है ये जीन कोड कर रहा है क्रिस्टलाइजेबल प्रोटीन, तो क्रिस्टलाइजेबल का क्राई वर्ड लिया गया है। क्राई मतलब ये मत समझ लेना कि ये इंसेक्ट को रुला दे रहा है, क्राई। कई लोगों को लगता है क्राई जीन मतलब ये इंसेक्ट को क्राई करवा दे रहा है, रो रुला रुला दे रहा है। नहीं, क्राई का मतलब है क्रिस्टलाइजेबल, क्योंकि वो प्रोटीन के बाद क्रिस्टल होता है, इसके लिए वो प्रोटीन पहले इनएक्टिव होता है, अल्कलाइन कंडीशन में वो क्रिस्टल डिसॉल्व होकर एक्टिव बन जाता है, इंसेक्ट के सेल पे बाइंड होता है, पोर बनाता है, सेल के अंदर पानी भरेगा, सेल फूड फूल के बर्स्ट हो जाएगा और तब इंसेक्ट मर जाएगा। अब हम एक और प्लांट पढ़ लेंगे, बायोफोर्टिफाइड वाला प्लांट। मैंने बायोफोर्टिफाइड प्लांट क्या बताया था, क्या मकसद है ये प्लांट बनाने का? बायोफोर्टिफाइड का मतलब क्या बताया था, वो प्लांट क्या होना चाहिए उसमें, न्यूट्रिशनली रिच होना चाहिए। मतलब ट्रांसजेनिक प्लांट ऐसा बनाओ कि वो प्लांट के अंदर बहुत सारे विटामिन एंड मिनरल्स हो, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हो, समझ रहे हो आप, तब उस प्लांट को हम कहते हैं बायोफोर्टिफाइड प्लांट। तो ट्रां तो ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड है या तो जेनेटिक इंजीनियरिंग या रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी जो है, इसकी मदद से हमने ऐसे भी प्लांट प्रोड्यूस किए गए हैं जो प्लांट न्यूट्रिशनली काफी रिच है, जिनके क्रॉप्स में बहुत सारे टाइप के विटामिन एंड मिनरल्स है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, वो वो काफी न्यूट्रिशनली रिच है। ठीक है, देखते हैं क्या है। चलिए ये, ये लास्ट टॉपिक करेंगे हम आज का।
बायोफोर्टिफाइड क्रॉप्स, ओके। सबसे पहले बायोफोर्टिफिकेशन का मतलब मैं लिख रहा हूं। बायोफोर्टिफिकेशन का मतलब क्या होता है? एनरिच्ड न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट से भरा हुआ, इसका मतलब होता है बायोफोर्टिफिकेशन। तो बायोफोर्टिफाइड क्रॉप का मतलब क्या हुआ? बायोफोर्टिफाइड क्रॉप का मतलब ये हुआ plant which are nutritionally rich, plant produced which are nutritionally rich with, with micronutrients. Micronutrients जैसे कि vitamins and minerals. Minerals पता है ना, जिंक, आयरन, फॉस्फेट, सल्फर, वही सारी चीजें, आयोडीन वगैरह। तो बायोफोर्टिफाइड क्रॉप प्रोड्यूस करने का मेन मकसद ये है कि प्लांट जो है वो न्यूट्रिशनली रिच हो। अब ये कंसेप्ट आता है अफ्रीका से। देखो क्या हुआ, अफ्रीका में, अफ्रीका में जो राइस प्लांट था, उस राइस प्लांट से जो राइस निकलता था वो राइस में ना बहुत सारे मिनरल्स एब्सेंट थे। उस राइस में विटामिन ए की डेफिशिएंसी थी, विटामिन ए की डेफिशिएंसी थी, जिसके वजह से वहां के लोग की इम्यूनिटी बड़ी वीक थी। इम्यूनिटी जो थी वो बड़ी ही वीक थी।
उनका विजन भी बहुत पुअर था, उनकी आँखों की रोशनी भी बड़ी कमज़ोर थी। क्योंकि तुमको पता है विटामिन ए जो होता है वो आई के रेटिना के लिए होता है। पढ़ा है ना? विटामिन ए आई के रेटिना के लिए। तो राइस में विटामिन ए की कमी होने के से वहाँ के लोगों की जो नजरें थी, जो विजन था, वो बड़ा ही पुअर था और इम्यूनिटी भी काफ़ी वीक थी उनकी। प्लस प्रेगनेंसी में भी काफ़ी कॉम्प्लिकेशन आती थी। कॉम्प्लिकेशंस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। और वहाँ के लोगों को <clears throat> इतने गरीब होते हैं अफ्रीका के लोग, तुमको ने यूजुअली देखा है कि वहाँ के लोग ऐसा नहीं है कि मल्टीविटामिन ले रहे या बड़े बड़े ब्लूबेरी स्ट्रॉबेरीज वगैरह खा रहे हैं। वहाँ के लोग बड़े स्टेपल फ़ूड खाते हैं, रूरल एरिया है ज़्यादा करके, आदिवासी वाला एरिया है, रूरल एरिया है। और तुमको पता है कि अफ्रीका में रूरल एरिया ज़्यादा है और रूरल एरियाज़ में लोग स्टेपल फ़ूड खाते हैं। स्टेपल मतलब बेसिक फ़ूड खाते हैं, जैसे कि राइस, मेज, मकाई, है ना, राइस, मेज, ऐसे ये सब स्टेपल फ़ूड है। और इन फ़ूड के अंदर अधिकतर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी होती है। तो अफ्रीका में ज़्यादा करके रूरल एरियाज़ है और रूरल एरियाज़ में बड़े स्टेपल फ़ूड खाई जाती है, राइस एंड मेज, जिनमें ज़्यादा करके माइक्रोन्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी होती है, जैसे कि sulphur, phosphorus, iron, magnesium, zinc, ये सारी चीज़ें की कमी होती है वहाँ पे, समझ लो? ये सारी चीज़ें ना उस फ़ूड में कम होता है और विटामिन की भी कमी होती है। और ऑलरेडी उनके राइस में भी विटामिन ए की कमी है, जिसके वजह से वहाँ के लोगों में बहुत सारी प्रॉब्लम दिखी। तो साइंटिस्ट लोगों ने क्या सोचा कि क्योंकि क्यों ना उनके स्टेपल फ़ूड के अंदर कुछ ऐसा जीन डाल दे जिससे ये सारे मिनरल्स एंड विटामिन बनने लगे। तो अब साइंटिस्ट लोगों का ये मकसद था कि जेनेटिक इंजीनियरिंग या रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से कोई ऐसा ट्रांसजेनिक प्लांट बनाओ जो ट्रांसजेनिक प्लांट न्यूट्रिशनली रिच हो, उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हो, ताकि वहाँ के लोगों को ये सारी दिक्कतें ना आई, क्योंकि वो लोग तो महँगे चीजें नहीं खरीद सकते थे, महँगे चीजें खरीद के नहीं खा सकते थे, राइट। जैसे ब्लूबेरी, स्ट्रॉबेरी वगैरह वगैरह जो मैंने बताया आपको, वो भी बड़ा स्टेपल फूड खाते। तो सीधी सी बात है, जिस क्रॉप के अंदर वो फॉरेन जीन डालेंगे वो क्रॉप भी तो स्टेपल क्रॉप ही होगा, स्टेपल फूड ही होगा। तो उन्होंने क्या किया देखिए, वहाँ का राइस प्लांट जो था, वहाँ का जो राइस प्लांट था वो तो विटामिन ए नहीं बना पा रहा था, पर उन्होंने एक बैक्टीरिया, एक प्लांट लिया, एक प्लांट था, एक प्लांट था जिसका नाम है डैफोडिल्स। डैफोडिल्स प्लांट तो हम कॉमनली कहते हैं, पर इसका साइंटिफिक नेम है नार्सिसस स्यूडो नार्सिसस। समझ रहे हो? ये प्लांट का कॉमन नेम क्या था? डैफोडिल। साइंटिफिक नेम क्या था? मैं यहाँ पे तुम लोगों के लिए अंडरलाइन भी कर रहा हूँ, साइंटिफिक नेम जीनस और ये स्पीशीज है नार्सिसस स्यूडो नार्सिसस। इसमें से एक जीन निकाला, इसमें से क्या निकाला? जीन निकाला, इसमें से जीन निकाला और इसके जीन को अफ्रीका के राइस प्लांट के जीनोम में डाला। तो अफ्रीका का ये राइस प्लांट का जीनोम है, ये अफ्रीका के राइस प्लांट का जीनोम है, उसके जीनोम के अंदर डाला तो उसके जीनोम में उसके जीनोम के अंदर देखो ये किसका जीन डाल दिया, डैफोडिल का। और अब ये जीनोम प्लांट के अंदर था ना, ये जीनोम किसमें था, प्लांट के अंदर था, जिससे ये जीनोम से वो एंजाइम बनने लगा और वो एंजाइम क्या बनाने लगा, बीटा कैरोटीन बनाने लगा। बीटा कैरोटीन का ही दूसरा नाम है प्रो विटामिन ए। और ये बीटा कैरोटीन जब कोई खाएगा, मतलब अभी उधर के राइस के अंदर जब ये डैफोडिल का जीन निकाल के डाला, तब वो राइस प्लांट क्या बनाने लगा, एंजाइम। और वो एंजाइम जब बना तो वो एंजाइम क्या बनाने लगा, बीटा कैरोटीन, जो कि एक टाइप का प्रो विटामिन ए है। और अब उस राइस के अंदर बीटा कैरोटीन प्रेजेंट है। जब वो राइस जिसमें ऑलरेडी बीटा कैरोटीन है, वो राइस को ह्यूमन खाएगा तो वो ह्यूमन के अंदर एंजाइम होगा, समझ रहे हो, ये ह्यूमन के अंदर एंजाइम होगा जो कि ह्यूमन के एंजाइम है, वो इस प्रो विटामिन ए को कन्वर्ट कर देगा विटामिन में। तब इसको हम क्या कहेंगे, कैरोटीन, कैरोटीन कहेंगे, दैट इज विटामिन ए। और अब वहाँ के राइस में पहले विटामिन ए नहीं बनता था, बट अब देखो जेनेटिक इंजीनियरिंग से आपने कोई फॉरेन जीन को प्लांट में डाल दिया, जिससे आपने इस प्लांट के जेनेटिक मेकअप को चेंज कर दिया, और ये जो प्लांट बना वो एक टाइप का ट्रांसजेनिक प्लांट है जिसमें पहले विटामिन ए नहीं बन रहा था पर अब विटामिन ए बन रहा था, है कि नहीं? तो ये एक टाइप का बताओ ट्रांसजेनिक प्लांट हुआ कि नहीं हुआ, बताइए।
Yes sir.
और क्योंकि इस प्लांट के अंदर मुझे बताओ विटामिन ए बन रहा था कि प्रो विटामिन ए बन रहा था, बताओ। इस प्लांट में क्या बन रहा था, कैरोटीन बन रहा था कि बीटा कैरोटीन बन रहा था?
Carotene. Sir beta carotene.
बी, बीटा कैरोटीन बन रहा था। अब वो बीटा कैरोटीन वाला चावल जब कोई ह्यूमन खाएगा तो ह्यूमन में वो एंजाइम प्रेजेंट है जो बीटा कैरोटीन को कैरोटीन में कन्वर्ट कर देगा, तो ह्यूमन को तो मिल गया ना। तो बीटा कैरोटीन का कलर है ना येलो कलर का होता था। बीटा कैरोटीन का कलर क्या होता था, येलो होता था। इसके लिए वो चावल का जो ब्रांड होता था ना, ब्रांड, ब्रांड मतलब छिलका, वो भी येलो कलर का होता था। इसके लिए इस राइस को नाम दिया गया गोल्डन राइस। इस ट्रांसजेनिक प्लांट को क्या नाम दिया, गोल्डन राइस।
क्योंकि ये गोल्डन कलर का दिखता था। ये गोल्डन राइस भी एक टाइप का ट्रांसजेनिक प्लांट था, पर ये एक टाइप का बायोफोर्टिफाइड क्रॉप था। बायोफोर्टिफाइड क्रॉप का मतलब है हमने ये ट्रांसजेनिक प्लांट प्रोड्यूस किया था, ना कि उसको पेस्ट पेस्ट से बचाने के लिए, ना कि फर्टिलाइजर से बचाने के लिए, जबकि हमने प्रोड्यूस किया था उसका न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ाने के लिए। और यहाँ पे हमने विटामिन ए वाला न्यूट्रिएंट बढ़ाया है इसके अंदर। तो ये वाले प्लांट जो है, वो एक टाइप के गोल्डन राइस है, जो कि एक टाइप के ट्रांसजेनिक प्लांट है। अब गोल्डन राइस का नाम गोल्डन राइस क्यों पड़ा? क्योंकि इस राइस के, इस राइस के ब्रांड के अंदर, ब्रांड मतलब छिलका होता है, उस चावल के बाहर जो धान होता है ना, धान, उसके ब्रांड में, उसके छिलके में बीटा कैरोटीन था। और तुमको पता है कि बीटा कैरोटीन का कलर कैसा होता है? येलो होता है। इसके लिए वो राइस जो था वो अपीयर हो रहा था गोल्डन कलर का। That rice appears golden colour. आई बात समझ में ये चीज कि नहीं, बताइए।
Yes sir.
तो इसके साथ हमने ये वाला पार्ट किया कि हमने ट्रांसजेनिक प्लांट प्रोड्यूस करने में by the help of biotechnology हमने बायोफोर्टिफाइड वाला क्रॉप प्रोड्यूस किया। ये देखिए, बायोफोर्टिफाइड वाला क्रॉप प्रोड्यूस किया। तो हम एक एक करके ऐसे हमने बहुत सारे प्लांट प्रोड्यूस किए कि कुछ प्लांट के अंदर मिनरल्स बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब कर लेते हैं। हमने ऐसे भी प्लांट प्रोड्यूस किए जो हाई टॉलरेंस को सर्वाइव कर सकते हैं, हाई टेम्परेचर में रह सकते हैं, हाई सलाइन में रह सकते हैं, है ना, हाई ड्रॉट कंडीशंस में ग्रो हो सकते हैं, जहां पे बारिश कम होती है, जहां पे सॉइल में पानी कम होती है। तो ऐसे ट्रांसजेनिक प्लांट प्रोड्यूस करिए जिनको पानी कम चाहिए ग्रो होने के लिए। ऐसे सारे प्लांट प्रोड्यूस किए गए। नेक्स्ट Lecture से हम क्या देखेंगे? नेक्स्ट Lecture से हम देखेंगे कि इसी बायोटेक्नोलॉजी की मदद से हमने ऐसे भी प्लांट प्रोड्यूस किए गए जिनका हमने लाइफ स्पैन थोड़ा बढ़ा दिया है। लाइफ स्पैन बढ़ा दिया है, yes, increase life span. Tomato की बात करता हूं, क्योंकि पहले के टोमेटो का लाइफ स्पैन है ना बड़ा ही कम होता था, बहुत जल्दी वो नरम हो जाते थे और बहुत जल्दी वो स्पॉइल हो जाते थे। बट आज के डेट में देखो जो टोमेटो है मार्केट में वो कितना हार्ड एंड कड़क है, उससे उसका लाइफ स्पैन बढ़ जाता है। बट पहले के टोमेटो ना बड़े सॉफ्ट होते थे, तो सॉफ्ट होते थे तो क्या होता था कि जब उनको ट्रांसपोर्ट करने में ले जाया करते थे तो बहुत सारे टोमेटो दब जाते थे और उनकी लाइफ खत्म हो जाती थी। पर अभी हमने क्या किया, उस टोमेटो के अंदर ऐसे जीन्स डाल दिए जिससे वो टोमेटो हार्ड का हार्ड ही है, ताकि वो स्पॉइल ना हो, दबे ना, और उसकी लाइफ स्पैन भी जल्दी नहीं खत्म होगी, टाइम लगेगा। तो नेक्स्ट Lecture में वो हम पढ़ेंगे कि किस तरह से लाइफ स्पैन बढ़ाया गया है, ऐसे भी प्लांट प्रोड्यूस किए गए हैं। फिलहाल एग्जाम्पल जो मैंने आपको बायोफोर्टिफाइड प्लांट का एग्जाम्पल अभी दिया, उसका एग्जाम्पल है गोल्डन राइस। क्या एग्जाम्पल है? Golden rice.
जबकि अभी टोमेटो का एग्जांपल तुमको दिया ना, ये हम नेक्स्ट Lecture में पढ़ेंगे, इसका एग्जांपल है, इसका वो टोमेटो का नाम है फ्लेवर सेवर टोमेटो। बोलो, आ रहा है बात समझ में कि नहीं आ रहा है? टेल मी यस और नो।
Yes sir.
तो आज हमने क्या पढ़ा, हमने एक बेसिक चीज देखी, एप्लीकेशन ऑफ Biotechnology में हमने यही चीज देखा। तुम लोग एक चीज अपने दिमाग में याद रखना कि अगर तुम किसी भी फॉरेन जीन को डायरेक्टली तो किसी प्लांट में या एनिमल में नहीं डाल सकते, तुमको कोई वेक्टर चाहिए ना बीच में।
Yes sir.
तो अगर तुम फॉरेन जीन को किसी प्लांट में डालना चाहते हो तो तुम वेक्टर के तौर पे क्या यूज करोगे, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिशियंस करके एक बैक्टीरिया यूज करोगे, क्योंकि वो बैक्टीरिया पर्टिकुलरली प्लांट के रूट्स को इन्फेक्ट करता है, तो वो तुम्हारे फॉरेन जीन को डाल देगा प्लांट के अंदर। पर अगर तुमको अपने फॉरेन जीन को किसी एनिमल में डालना है तो आप एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिशियंस नहीं यूज करोगे। बताओ क्या यूज करोगे एज अ वेक्टर के तौर पे?
Retrovirus.
Very good, retrovirus use करोगे एज अ वेक्टर के तौर पे, याद रखना ये। और मैंने बताया तुम लोगों को कि कुछ एग्जाम्पल बताए कि अगर हम हमारे फॉरेन जीन को ट्रांस जीन भी कहते हैं, उसको आप किसी प्रोकैरियोटिक सेल में डालते हो उस प्रोसेस को ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। अगर आप उसको किसी यूकैरियोटिक सेल में डालते हो उसको ट्रांसफेक्शन कहते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट प्रोड्यूस करने के क्या-क्या मकसद है वो मैंने आपको बताया। पहले तो मैंने हिस्ट्री से स्टार्ट किया कि क्यों हमको, पहले हम एग्रोकेमिकल फ-, फार्मिंग करते थे, और एग्रोकेमिकल फार्मिंग कब चला? सिर्फ 1960 से लेके 2000 तक ही चला, उसके बाद फ्लॉप हो गया। क्यों? क्योंकि महँगा है, हर किसान खरीद नहीं सकता फर्टिलाइजर्स और वो है कि नहीं, कॉस्टली भी है, कितने डोज में स्प्रे करना है वो भी नहीं पता है हर किसान को। फिर ऑर्गेनिक फार्मिंग आया, ये अभी भी चल रहा है, पर क्या है कि हर कोई ये खरीद के नहीं खा सकता, क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग से उगाए हुए जो क्रॉप्स है आज भी मार्केट में बड़े महँगे मिलते हैं, क्योंकि उनको उगाने के लिए टाइम लगता है। आप नेचुरली उगा रहे हो, सही बात है, कोई केमिकल फर्टिलाइजर नहीं डाल रहे हो, आप ऑर्गेनिक उगा रहे हो, बट ये टाइम लेता है, इसके लिए इसका भाव ज्यादा है मार्केट में। इसके लिए आज के डेट में ज्यादा सक्सेसफुल कौन सा है? जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स है। भाई एक बार किसी फॉरेन जीन को डाल दो, अब लाइफ टाइम तक उसमें वही जीन्स रहेगा और वो प्लांट जो है वो बड़ा ही किफायती रहेगा। तो जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट क्या होता है वही मैंने आपको बताया कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म में, ऑर्गेनिज्म में प्लांट भी बना सकते हो या एनिमल भी बना सकते हो या माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी बना सकते हो। इस केस में आपको या तो किसी फॉरेन जीन को डाल दो, या तो निकाल दो, या तो किसी जीन को साइलेंस कर दो। तो गोल्डन राइस के केस में हमने क्या किया था? जीन एडिशन किया था कि जीन डिलीशन किया था कि जीन को साइलेंस किया था? बताइए।
Sir addition.
जीन एडिशन किया था, ये क्वेश्चन आता है, जीन एडिशन किया था। गोल्डन राइस के केस में भी किया, बीटी कॉटन के केस में भी जीन को ऐड किया हमने, और इवन, अ, अ, वो जो नि-, अ, बायो फर्टिलाइजर जो था, है ना, बायो फर्टिलाइजर निव जीन्स, वो भी हमने जीन एडिशन किया। ठीक है, समझ में आया आज का Lecture सबको, एवरीवन?
Yes sir.